प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sarathi Nursing Classes के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल के ऊपर, जहां पर आज के वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में, जो कि एग्ज़ाम में बहुत इम्पोर्टेंट होता है। इसमें आज हम देखेंगे कि एग्ज़ाम के अंदर किस तरह से लिखा जाता है और किस तरह से पेपर सॉल्व किया जाता है। इसमें हम देखेंगे कि हम कॉपी के अंदर जो लिखते हैं, सॉल्व करते हैं पेपर को, उस पर कौन-कौन सी गलतियां करते हैं और हमारे जो मार्क्स होते हैं वह किस तरह तरीके से कटते हैं और लिखने का सही तरीका क्या होता है। अगर आप एग्ज़ाम के अंदर आंसर शीट में सही तरीके से और सूटेबल मैनर में लिखेंगे तो आपके मार्क्स नहीं कटेंगे। अब देखते हैं हम एग्ज़ाम में क्या-क्या गलतियाँ नहीं करनी चाहिए, जो हम अक्सर गलतियाँ करते हैं। इसमें सबसे पहला है एडमिट कार्ड ले जाना ना भूलें। सबसे पहली गलती स्टूडेंट्स की कि वह एडमिट कार्ड ही ले जाना भूल जाते हैं। तो ये गलती हमें एग्ज़ाम के अंदर नहीं करनी है। हमें एग्ज़ाम के अंदर अपना एडमिट कार्ड लेकर जाना है। इसके बाद जल्दीबाजी में जो कॉपी होती है, जो आंसर शीट होती है, उसमें आवश्यक सूचना भरने में कोई जल्दीबाजी न करें या कोई गलती न करें। जैसे कि हम कॉपी के अंदर roll number, college name, date, answer sheet code जो हम भरते हैं, फिलअप करते हैं, उसमें हमें जल्दीबाजी नहीं करनी है और हमें उसमें किसी भी सूचना को गलत नहीं भरना है। ये गलती हमें एग्ज़ाम के अंदर नहीं करनी है। इसके बाद अगला है, ये सोच कर ना बैठें कि केवल कॉपी भरनी है, यानी कि एग्ज़ाम के अंदर यह सोच कर ना बैठें कि हमें केवल बस कॉपी भरनी है, आंसर शीट भरनी है, क्योंकि कॉपी भरने से नंबर नहीं आते हैं। ये बात आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि नंबर तभी आते हैं जब हम अच्छे तरीके से और अच्छी राइटिंग के अंदर कॉपी में लिखते हैं। इसके बाद है, एग्ज़ाम में कोई अनावश्यक वस्तु लेकर न जाएं, जैसे कि मोबाइल, ब्लूटूथ वगैरह।
इस यह गलती हमें एग्ज़ाम के अंदर बिल्कुल नहीं करनी है कि हम किसी भी तरह का जो मोबाइल फ़ोन, ब्लूटूथ जो चीटिंग करने के आइटम्स होते हैं उनको हम लेकर न जाएं और एग्ज़ाम के अंदर यह गलती हम न करें। इसके बाद हम देखते हैं कॉपी या आंसर शीट मिलने के बाद क्या करें, मिलने पर क्या करें। इसमें पहला है, सबसे पहले कॉपी या आंसर शीट को चेक कर लें कि पेज कम तो नहीं है या कोई पेज फट तो नहीं रहा। यानी कि जब हमें आंसर शीट मिलती है तो हमें सबसे पहले आंसर शीट को चेक करना चाहिए कि उसमें पेज तो कम नहीं है या उसके जो पेज फटे तो नहीं हैं या कॉपी में किसी प्रकार का डैमेज तो नहीं है। इसको हमें देख लेना है, चेक कर लेना है। इसके बाद कॉपी में आवश्यक सूचना भरें। कॉपी में हमें आवश्यक सूचना भरनी है अच्छी तरीके से। रोल नंबर, जो कॉलेज का नेम है, डे है, डेट है, वह सब हमें फिलअप कर लेनी है। और इसके बाद आवश्यक सूचना को पुनः चेक करना है, असेस करना है कि कहीं पर कोई गलती से छूट तो नहीं गया या कहीं पर गलती तो नहीं हो गई है, उसे हमें पुनः चेक कर लेना है। इसके बाद पेपर मिलने पर क्या करें, यानी कि हमने आंसर शीट फिलअप कर ली है, इसके बाद हमें पेपर दिया जाता है, पेपर मिलता है। इसके बाद हम सबसे पहले पेपर कोड को चेक कर लेते हैं, यानी कि हमें सबसे पहले पेपर का कोड चेक करना होता है, क्योंकि बहुत सी बार मिस्टेक से गलत पेपर हमारे हाथ में आ जाता है और इस चीज़ की हमें गलती नहीं करनी है, इसलिए हमें पेपर कोड चेक कर लेने हैं। इसके बाद है पेपर को ध्यानपूर्वक पढ़ें और मूल्यांकन कर अपनी रणनीति तैयार कर लें, रणनीति बना लें। यानी कि पेपर के सारे क्वेश्चंस को अच्छे से ध्यानपूर्वक पढ़ना है और स्वयं का मूल्यांकन कर लेना है, यानी कि देख लेना है कि कितने प्रश्न आ रहे हैं, कितने नहीं आ रहे हैं, और जो पेपर हैं उसे सॉल्व करने के लिए एक रणनीति तैयार कर लेनी है कि किस तरह से हमें क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और कौन सा प्रश्न पहले करना है, कौन सा बाद में करना है, इस चीज़ का पता कर लें। इसके बाद अब प्रश्न करना शुरू करें और सब चीज़ करने के बाद अब आप अपना प्रश्न पत्र सॉल्व करें।
कॉपी में कैसे लिखें, अब हम देखते हैं कि जो आंसर शीट होती है उसमें कैसे लिखें, उसमें लिखने का तरीका क्या होता है। इसमें सबसे पहला है, हर प्रश्न का सही क्रमांक डालें और जल्दीबाजी न करें। यानी कि जब हम फर्स्ट में लिखते हैं, पेपर सॉल्व करते हैं, तो हमें हर प्रश्न का जो क्वेश्चन नंबर होता है वह अच्छे से लिखना है और हर क्वेश्चन को एक नए पेज से स्टार्ट करना है। इस बात का विशेष ध्यान रखिए और शुरुआत में जल्दीबाजी न करें। इसके बाद अच्छे से टॉपिक को समझें और हाईलाइट करके सही उत्तर लिखें। यानी कि हमें सबसे पहले क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है और उस टॉपिक को अच्छे से समझ लेना है कि क्वेश्चन क्या पूछ रहा है और हमें क्या लिखना है और किस तरह से हमें क्वेश्चन सॉल्व करना है और इसके अंदर कितना कंटेंट कितने पेज में लिखना है, इसे हम समझ लें। और जो टॉपिक हैं जिसे हम सॉल्व कर रहे हैं उसे हाईलाइट करके लिखें, यानी कि आप ब्लैक पेन का यूज़ कर सकते हैं और अच्छे से लिखें। इसके बाद है प्रत्येक प्रश्न का पहला पेज अच्छे से और सही सही लिखें। और यह बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ होती है कि जो प्रत्येक प्रश्न होता है उसका पहला पेज अच्छे से लिखें, क्लैरिटी के साथ लिखें और सही सही लिखें। इसके बाद है कॉपी के अंदर यानी आंसर शीट के अंदर पहले 10 से 15 पेज अच्छी राइटिंग, क्लैरिटी, सब पॉइंट्स और ग्राफिकल प्रेजेंटेशन के साथ लिखें। यानी कि जो कॉपी के आंसर शीट के जो शुरुआती 10 से 15 पेज होते हैं उनमें अच्छी राइटिंग में क्लियरिटी के साथ, यानी कि बिना काटाफीसी के साथ सब पॉइंट बनाकर और ग्राफिकल प्रेजेंटेशन के साथ लिखना है, अच्छे से क्वेश्चन को सॉल्व करना है। इसके बाद कॉपी भरने पर अधिक ध्यान न दें और कॉपी भरने के अंदर अधिक ध्यान न दें। आपका जो ध्यान है वह ओनली क्वेश्चन को सॉल्व करने में ही दें। इसके बाद टाइमिंग का विशेष ध्यान रखें, यानी कि एग्ज़ाम के अंदर जो टाइमिंग होती है उसका विशेष ध्यान रखें कि कितने टाइम के अंदर कितना क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और एक क्वेश्चन को कितना टाइम देना है, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिए। इसके बाद प्रत्येक प्रश्न को उचित समय दें और बड़े प्रश्न पहले करने का प्रयास करें।
और प्रत्येक प्रश्न को उचित समय देना है, सफिशिएंट टाइम देना है और कोशिश यही करनी है कि जो बड़े प्रश्न होते हैं, अधिक नंबर वाले प्रश्न होते हैं, उन्हें हम पहले सॉल्व करें। इसके बाद है प्रत्येक प्रश्न करने का पूर्ण प्रयास करें और कोशिश यह रहे कि जो प्रत्येक प्रश्न है उसे हम पूरा करें या पूरा करने का प्रयास करें। इसके बाद हमारा अगला पॉइंट है पंद्रह पेज लिखने के बाद राइटिंग स्पीड बढ़ा लें, यानी कि जो दस से पंद्रह पेज हैं वह लिखने के बाद आप अपनी राइटिंग को और राइटिंग स्पीड को बढ़ा लें अच्छे से। इसके बाद पच्चीस पेज भरने के बाद आंसर शॉर्ट कर दें, यानी कि एग्ज़ाम के अंदर पच्चीस पेज, वैसे नर्सिंग एग्ज़ाम्स की जो आंसर शीट होती है उसमें चालीस पेज होते हैं और उसमें पच्चीस पेज भरने के बाद अपने जो आंसर्स होते हैं उन्हें शॉर्ट कर दें, यानी कि उसमें इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट कंटेंट को ही शामिल करें या लिखें। इसके बाद आधे समय में आधा पेपर कर लें और राइटिंग स्पीड बढ़ा लें, यानी कि बीच में यह सुनिश्चित करें कि आधे समय में आधा पेपर हुआ या नहीं। यदि पेपर हो जाता है तो ऐसे ही चलने दीजिए और यदि पेपर आधा नहीं होता है तो अपनी जो राइटिंग स्पीड है, लिखने की स्पीड है, उसे और बढ़ा लें। इसके बाद पूरे प्रश्न करें और पूरे प्रश्न करने का प्रयास करें। इस तरह से, इस तरीके से हमें एग्ज़ाम के अंदर आंसर शीट में प्रश्न को सॉल्व करना है, क्वेश्चन सॉल्व करना है। इसके बाद कॉपी देने से पहले, यानी कि फाइव मिनट पहले कॉपी को फिर से चेक करें और कॉपी देने से पहले फाइव मिनट पहले आवश्यक सूचना, यानी कि रोल नंबर, आंसर शीट का जो कोड होता है वह संपूर्ण चीज़ को असेस कर लें, रीचेक कर लें और प्रश्न क्रमांक अवश्य चेक कर लें। इसके बाद पेपर में कुछ भी ना आए तो, और यदि ऐसी कंडीशन हो कि एग्ज़ाम के अंदर पेपर को देखते समय, पढ़ते समय ऐसा लगे कि पेपर में कुछ नहीं आ रहा है या कुछ याद नहीं है, उस कंडीशन के अंदर क्या करें?
सबसे पहले कहना है, बाबा जी बचा लेना, अब आपके भरोसे हैं सब कुछ, और शुरू हो जाना है। यानी कि जो मैंने पहले बताया उस सभी तरीके को फॉलो करना है। इसके बाद पहले जो दस पेज होते हैं उनमें वो प्रश्न करने हैं जो कुछ याद हो, यानी कि जिसके बारे में आपने पढ़ा हो या कुछ याद हो, उन्हें आप पहले सॉल्व करें पहले दस पेज के अंदर, अच्छी राइटिंग के साथ, क्लैरिटी के साथ, सब पॉइंट्स के साथ और ग्राफिकल प्रेजेंटेशन के साथ सॉल्व करें। इसके बाद अगले पंद्रह पेज में वो प्रश्न करें जो कुछ में भी कुछ याद हो, यानी कि अगले जो पंद्रह पेज होते हैं उनमें वो प्रश्न आपको करने हैं जिनमें आपको थोड़ा बहुत कुछ याद हो। आपको अपना तरीका और तरीके से सॉल्व करना है। जैसे कि हमें पता है कि एमएसएन का पेपर होता है, उसमें हम सबसे पहले डेफिनेशन लिखते हैं, फिर उसका जो कॉजेज़ होते हैं ईटियोलॉजी लिखते हैं, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन लिखते हैं, डायग्नोसिस लिखते हैं, ट्रीटमेंट लिखते हैं, मैनेजमेंट करते हैं, नर्सिंग मैनेजमेंट करते हैं। उसी मैनर के अंदर आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है। इस तरीक तरह से आपके पच्चीस पेज आराम से भर जाएंगे। इसके बाद अब आगे सूटेबल तरीके से उस सब्जेक्ट से रिलेटेड लिख दो और पूरी कॉपी भरने का प्रयास करो। और पच्चीस पेज भरने के बाद आपको उसी मैनर में, उसी तरीके में अच्छे से उस सब्जेक्ट से रिलेटेड लिख देना है। यानी कि जो डिजीज़ है या कोई टॉपिक है, उस टॉपिक में जो आपको याद हो वह आप लिख सकते हैं। यानी कि आपको जो आंसर सीट है उसे भरने का प्रयत्न करना है, प्रयास करना है। इस तरह से आप पेपर को सॉल्व करेंगे तो आप निश्चित रूप से ऑल क्लियर हो जाएंगे, पास हो जाएंगे। इसके बाद मैं तो इतना ही कह सकता हूँ कि भगवान भला करे आपका, क्योंकि यदि पेपर में कुछ नहीं आया तो फिर भगवान ही जाने क्या होगा। तो ये था दोस्तों आज का हमारा टॉपिक और इम्पोर्टेंट कुछ एग्ज़ाम से रिलेटेड चीज़ें जो आपको विशेष तरी-, तरह से ध्यान रखनी है एग्ज़ाम के अंदर। इसी तरह की, की और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन और नॉलेज के लिए बने रहिए हमारे साथ। Thank you so much.